हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम CTET Paper 1 का जो एग्ज़ाम हुआ है 20 दिसंबर को फर्स्ट शिफ्ट में, उसके देखेंगे maths के क्वेश्चन जो पूछे गए हैं वो कौन-कौन से हैं। तो आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है, इसमें बोला गया था कि इसका हमें अप्रॉक्सीमेट वैल्यू बतानी है क्या होगी। तो देखते हैं इसकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू क्या होगी। यहाँ पर दे रखा है three point six into four point two divided by seven point three. तो यहाँ पर सबसे पहले 3.6, अब देखिए डेसिमल का 5 और 5 से बड़ा नंबर है तो इसका जो अप्रॉक्सीमेट आएगा वो आएगा 4, ठीक है, इसका अगला नंबर हो जाता है, ठीक है, अगर डेसिमल के बाद 5 या 5 से बड़ा नंबर है तो। नेक्स्ट हमारा 4.2 है, अब जो डेसिमल के बाद नंबर जो है वो 5 से छोटा है तो ये हमारा इसका अप्रॉक्सीमेट 4 ही रहेगा। ऐसे ही 7.3 है, अब 5 से छोटा है तो इसका भी 7 रहेगा, तो इसकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू होगी 4 इंटू फोर अपॉन में 7, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। अगला देखते हैं। अगला है, in a division question the divisor is double the quotient, if the quotient is 5 and the remainder is 4 then what is the number. तो यहाँ पर ये बोला है कि यहाँ पर अगर हम डिवाइड करते हैं कोई नंबर, ठीक है, तो यहाँ पर हमें बोला कि रिमाइंडर जो है शेषफल वो 4 है, कोशेंट भागफल हमारा कितना है 5 है। और यहाँ पर एक और चीज़ बोली गई है, भाग के सवाल में भाजक, भाजक जो है भागफल का दुगना है, डिवाइज़र जो होता है वो क्या है कोशेंट का डबल है, तो ये 5 है तो ये कितना हो जाएगा, ये 10 हो जाएगा। तो हमें बताना है कि अंदर वाला नंबर क्या होगा, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, 10 गुना 5 जमा शेषफल 4, तो ये हो जाएगा 50 और 4 54 हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर होगा 54, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आज के एग्जाम में पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर बोला है दो अंकों की संख्या जिसमें इकाई का अंक दहाई के अंक का दुगना है तथा वह 100 के आधे से कम और 4 दहाई से अधिक है, तो संख्या बतानी है वो क्या होगी, ठीक है। तो यहाँ बोला है वो 100 के आधे से कम, मतलब कि 50 से कम होगा और 4 दहाई से अधिक, 4 दहाई हमारा कितना होता है 40, तो जो नंबर होगा वो 40 से बड़ा होगा और 50 से सौ छोटा होगा। अब हमें आगे बोला गया है दो अंकों की संख्या जो है इकाई का अंक जो है दहाई के अंक का दुगना है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ ऑप्शन में जो है 40 और 50 के बीच में एक ही नंबर दे रखा है 48, और जो इकाई का अंक है मतलब कि जो 8 है वो दहाई के अंक का कितना है डबल है, ठीक है। 4 गुना 2 हमारा 8 होता है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
मानचित्र पैमाने पर एक सेंटीमीटर बराबर जो है वो 400 किलोमीटर है। यदि दो शहर 3800 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है तो मानचित्र पर इनकी दूरी ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर बोला है कि जो एक सेंटीमीटर है वो 400 किलोमीटर को दर्शाता है, ठीक है। तो हमें बोला है कि 3800 किलोमीटर जो है वो कितने सेंटीमीटर को दर्शाएगा, तो इसको हम 400 से भाग कर देते हैं। तो इसको 400 से अगर भाग करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा 9.5 सेंटीमीटर। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं। अगला है एक टैक्सी मीटर यात्रा के पहले दो किलोमीटर के लिए पच्चीस रुपये और बाद के हर किलोमीटर के लिए आठ रुपये के शुल्क दिखाता है। मंजू अपने घर से रेलवे स्टेशन तक यात्रा करने के लिए किराया के रूप में टू फोर्टी नाइन रुपीज़ का भुगतान करती है। उसके घर से रेलवे स्टेशन की दूरी कितनी है? अब उसने टोटल जो रुपए दिए हैं टू फोर्टी नाइन दिए हैं, ठीक है। अब हमें यहाँ पर बोला गया है कि जो टैक्सी है शुरुआत की जो दो किलोमीटर है उसका जो किराया कितना है पच्चीस किलोमीटर, पच्चीस रुपये है। तो हम पच्चीस इसमें से माइनस कर देते हैं तो हमारे पास कितना आ गया, ये आएगा टू ट्वेंटी फोर, ठीक है, इतने रुपये बचे। अब हमारे पास जो है टू ट्वेंटी फोर जो है उसको हम भाग कर देंगे आठ से, तो इसको कैंसिल करते हैं। तो इसको आठ से अगर मैं कैंसिल करूं तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट आ गया। अब देखिए अट्ठाईस किलोमीटर जो है वो आठ रुपये के हिसाब से चला। अब स्टार्टिंग में था कि दो किलोमीटर पच्चीस रुपये लिए थे, दो किलोमीटर, तो दो किलोमीटर स्टार्टिंग के और अट्ठाईस जो बाद में आया, तो ये हो गया कुल तीस किलोमीटर, ठीक है। तो तीस किलोमीटर की दूरी उसके रेलवे स्टेशन से घर तक की है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, एक व्यक्ति अपनी आय का तीन बटे पाँच हिस्सा हिस्सा खर्च कर देता है, यदि उसकी आय चार हज़ार रुपये हो तो बचत क्या होगी। तो देखो चार हज़ार रुपये उसकी आय है, ठीक है, और वो खर्च कितना करता है, तीन बटे पाँच, तो इसका तीन बटे पाँच निकाल लेते हैं, तो ये आ गया आठ सौ रुपये, आठ तीय चौबीस, तो दो हज़ार चार सौ रुपये वो क्या करता है, खर्च करता है। तो पूछा क्या है इसमें, तो कितना बचाता है, ठीक है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, चार हज़ार में से माइनस कर देंगे, तो ज़ीरो ज़ीरो छः और एक, सोलह सौ रुपये वो बचाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है इकतीस मई 2020 को तेईस बज के पचपन मिनट पर पटना से एक ट्रेन शुरू होती है और दो जून 2020 को पाँच बीस बजे मुंबई पहुंचती है। ट्रेन का कुल यात्रा समय क्या है? देखिए इकतीस मई, इकतीस मई को चलती है ट्रेन तेईस पचपन पे, ठीक है। उसके बाद पहुंचती कब है वो, दो जून को, ठीक है, दो जून को पहुंचती है कितने बजे, पाँच बीस पे, तो उसे कुल कितना समय लगा ये पूछा है। तो देखिए इकतीस मई, इकतीस मई में अभी कितना समय बच रहा है पूरा होने में, पाँच मिनट बच रहे हैं, ठीक है, तो पाँच मिनट तो स्टार्टिंग के हुए। अब एक जून, एक जून तो पूरा सफ़र किया है, मतलब कि चौबीस घंटे, ठीक है, तो इसमें चौबीस घंटे और जुड़ जाएंगे। और दो जून को पहुंची है कितने बजे, पाँच बीस पे, तो पाँच घंटे बीस मिनट। अब क्या करेंगे, इसको हम जोड़ देंगे तो ये आएगा उनतीस पच्चीस, तो उनतीस घंटे पच्चीस मिनट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, कितने तरीकों से एक सेंटीमीटर का एक वर्ग है उसको छत्तीस छोटे वर्गों को व्यवस्थित किया जा सकता है ताकि परिणाम जो है वो छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर हो। तो यहाँ पर बोला गया है कि एक एक सेंटीमीटर वाले अगर हमारे पास छत्तीस वर्ग हैं, ठीक है, तो उसको किस तरीके से अरेंज करें कि उसका जो एरिया हो छत्तीस सेंटीमीटर हो। तो देखिए पहला तो हमारा एक गुना छत्तीस हो सकता है, फिर दो गुना अठारह, फिर तीन गुना बारह, चार गुना नौ और फिर छः गुना छः। तो कितने तरीके, एक दो तीन चार पाँच तरीके से, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है, अब यहाँ पर बोला एक व्यक्ति एक पानी की बोतल सत्तर रुपये बीस पैसे में लेता है, एक पैकेट चिप्स इक्कीस साठ में, एक बिस्किट का पैकेट अठारह रुपये नब्बे पैसे में और एक चाय का पैकेट पाँच रुपये अस्सी पैसे में, तो कुल कितने पैसे देना है, देता है। तो हम क्या करेंगे, इसको जोड़ देंगे, सत्रह बीस इक्कीस साठ अठारह नब्बे और पाँच अस्सी, ठीक है, इन सबको अगर हम जोड़ते हैं तो हमारे पास आएगा sixty three point five zero, तो तिरसठ पॉइंट पचास पैसे उसे देने पड़ेंगे। अगला क्वेश्चन है, छात्रों में सत्ताईस किलो काजू जो है वो बांटना है और हर एक छात्र को जो है तीन बटे चार किलोग्राम काजू मिले, तो कुल कितने छात्र होंगे। ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन को करेंगे, सत्ताईस को हमें भाग करना पड़ेगा तीन बटे चार से, ठीक है, तो ये तो सत्ताईस का सत्ताईस गुना चार ऊपर तीन नीचे, तो तीन से काटा तो ये नौ हो गया, नौ चौक छत्तीस, तो छत्तीस छात्रों में ये बटेगा, ऑप्शन नंबर तीसरा। अगला सवाल देखते हैं। अगला है, एक पंक्ति में रोहित का स्थान ऊपर से सत्रहवां है। यदि कुल छात्र साठ हो तो बताएं रोहित का स्थान नीचे से कौन सा होगा। अब यहाँ पर ये बोला है कि टोटल छात्र जो है वो कितने हैं, साठ हैं, ठीक है। ऊपर से ऊपर से जो रोहित है उसका स्थान जो है वो सत्रहवां है, ठीक है। तो नीचे से उसका स्थान क्या होगा, तो अब कैसे देखेंगे। अब देखिए साठ कुल हैं, उसमें से अगर मैं सत्रह माइनस कर दूँ तो हमारे पास कितना आ जाएगा, तीन और ये चार, फोर्टी थ्री आ गया। अब इसमें हम क्या करेंगे, एक जोड़ देंगे, forty three plus one equal to forty four, तो चवालीसवां उसका स्थान होगा, ठीक है।